नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन मित्रा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं सिवराज सिंग अब के लिए हुमन्स बोडी सिस्टम पे सेकिंड पार्ट लेके आया हूँ जिसमें हम देखेंगे 24 इंपोर्टेंट क्यूशन तो चलिए दोस्तों, पहला क्यूशन देखते हैं रख्त परी संचन की खोज किसने की थी? तो विलियम ओप्शन ये है, वो है लिवेन होक ओप्शन भी है, वो है विलियम हारवे ओप्शन C है, वो है ग्रेगर मेडल और ओप्शन D है, वो है रोनाल्ड रोस इसका जो सही ओप्शन है, वो है ओप्शन B विलियम हारवे ने नेक्स्ट क्यूशन है, रख्त दाब किसके दौरा मापा जाता है ओप्शन A है, बेरोमीटर ओप्शन B है, स्पाइरोमीटर ओप्शन C है, स्पाइगनो मेनोमीटर Option D है, Hemocytometer इसका दुस्त ही आंसर है वो है Spigono Manometer Next Question पितरस कहां से स्तरावित होता है पितास्य से, यकरत से, पित नलिका से, अगनास्य से इसका दुस्त ही Option है Option C है, पित नलिका से Next Question है, यकरत किसका सरोत होता है Option A है, सरकरा Option B है, वसा में घुला विटामिन Option C है, खनीज लवन Option D है, प्रोटेन इसका जो सही Option है, वो है प्रोटेन, Option D Next Question RBC को बढ़ने को क्या कहते है जो RBC बढ़ता है, उन्हें क्या कहते है A है, एनीमिया B है, हेमोफिलिया C है, पॉलिसिथेमिया और D है, लिटामिया इसका जो सही, आंसर है वो है, Option C पॉलिसिथेमिया Next Question है, RBC के गठने को क्या कहते है Option A है,raub no Option B है, हेमोफिलिया Option C है, एनीमिया Option D है, परनेजियस एनीमिया इसका जो सही, आंसर है वो है, Option C परनेसियस एनीमिया नेक्स्ट क्यूसर है सवस्टमेक्ति में कितना रखता नोना चीये तो ऑफ्षन ए 1 लिटर ऑफ्षन भी है 3 लिटर ऑफ्षन C 5 लिटर ऑफ्षन D 7 लिटर तो सही आंसर है ऑफ्षन C 5 लिटर नेक्स्ट क्यूसर है आरबीसी का कब्रिष्थन किसे का आ जाता है ए है यकरत बी है प्लिहा सी है मस्तिक्स और डी है हर्दय इसका जो सही आंसर है वो है ऑफ्षन B प्लिहा को नेक्स्ट क्यूसर है हिमेटो प्यासिस कहां सी समपन होता है ऑफ्षन ये फेफडे बी है अगनास से सी है यकरत डी है अस्ति मज़ा इसका जो सही आंसर है वो है ऑफ्षन डी अस्ति मज़ा से नेक्स्ट क्यूसर है कणिकाओं से रहीत दर्वे क्या कहलाता है ऑफ्षन ये उत्तक तरल पदार्थ ऑफ्षन भी है प्लाज्मा ऑफ्षन सी है सीरम और ऑफ्षन डी है लिम इसका सही जो आंसर है वो है ऑफ्षन सी सीरम नेक्स्ट क्यूसर है डाइस्टेज एंजाइम के स्रोत है कौन कौन से स्रोत है ऑफ्षन ये लार गरंती ऑफ्षन बी है अमाश्य ऑफ्षन सी है यकरत और ऑफ्षन डी है अगना से इसका जो सही आंसर है वो है ऑफ्षन ये लार गरंती नेक्स्ट क्यूसर है इलेक्रो कार एड़वर्ड जेनर ने C है एंटोनियो ने और D है कार्ल वेब्ज ने इसका तो सही आंसर है वो है option A विलियम एन्थोवेर ने next question है कौन सा रक्त समुए सारो भोमिक दाता होता है option A है O plus option B है O minus option C है AB minus option D है AB plus इसका तो सही आंसर है वो है option B O minus होता है वो सारो भोमिक दाता कहलाता है next question है कौन सा रक्त समुए सारो भोमिक ग्राही होता है option A है A, option B है B, option C है AB और option D है O, इसका सही आंसर है वो है option C याने AB होता है वो सारो भोमिक ग्राही कहलाता है next question है सब्सक्राइब कितनी आरबी सी होती है ओप्शन यह 5 से 5.5 लाग भी है 4 से 4.5 लाग सी है 3 से 3.5 लाग और डी है 6 से 6.5 लाग इसका सही आंसर है वह ओप्शन यह है 5 से 5.5 लाग नेक्स्ट क्योशन है प्लेटलेट्स का अन्य नाम क्या है ओप्शन यह है ल्यूकोसाइड ओप्शन भी है एरिंथ्रोसाइड ओप्शन सी है प्लेटलेट्स ओप्शन दी है थ्रॉम्बोसाइड इसका सही आंसर है वह ओप्शन दी थ्रॉम्बोसाइड नेक्स्ट क्योशन है रक्त में थक्कारोधी पदार्त कौन सा होता है Option A is Fibronogen Option B is Hyperin Option C is Thrombin Option D is Globin इसका सही answer है वो है Option B, Hyperin Next question है निम्न में से कौन सा उत्तकावधारन है Option A is Mastisk Option B is Rakt Option C is Yakrat Option D is Pet इसका सही answer है वो है Option B, Rakt Next question है Osteocyte कहां उत्पन होता है या उपस्तित होता है Option A is Asti Option B is Rakt Option C is Cartilage Option D is Lassika इसका सही answer है Option A Asti Next question है सवस्तमानों का Rakti Čप कितना होता है Option A is 121 बटे SCM Option B is 120 बटे SCM Option C is 124 बटे SCM Option D is 130 बटे SCM इसका सही answer है वो है Option B 120 बटे SCM Next question है WBC का दूसरा नाम क्या है Option A is Platelets Option B is Erythrocydes Option C is Leucocides Option D is Thrombocides इसका सही answer है वो है Option C Leucocides Next question है RBC का जिवन काल कितना होता है Option A है 103 दिन Option B है 140 दिन Option C है 120 दिन और Option D है 130 दिन इसका सही answer है Option C 120 दिन Next question है PaceMaker किस से समन दीते है Option A हो गुद्दा से Option B है वो दिमाग Option C है Favorडा और Option D है हरदे तो PaceMaker है वो हरदे से समन दीते है इसका Option D है वो right answer है यान हरदे की गतिकों मापने की काम आता है PaceMaker Next question है and last question है आंसू किस गरंथी से स्त्रावित होती है आंसू कौन ची गरंथी से स्त्रावित होते है Option A है Puse गरंथी Option B है Leacrimal गरंथी Option C है Thyroid गरंथी Option D है Adrenal गरंथी इसका सही answer है वो है Option B Leacrimal गरंथी दन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए Education मित्रा को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी राइक कॉमेंट में दीजिए धन्यवाद दोस्तों